2024 की तारीखों के ऐलान के साथ ही चुनावी अभियान और तेज हो गया है। प्रधानमंत्री मोदी ने कैबिनेट की बैठक की और इसमें मंत्रियों से नई सरकार के पहले चार जो सौ दिन रहने वाले हैं, यानी हंड्रेड डे का जो एक्शन प्लान है, वो उन मंत्रियों से मांगा। देखिए,
अब पूरा देश कह रहा है चार जून को 400 पार।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चुनाव से पहले कैबिनेट को खास संदेश दिया। सूत्रों के मुताबिक लोकसभा चुनाव के नतीजों से पहले प्रधानमंत्री ने मंत्रियों को नई सरकार के पहले 100 दिन की कार्य योजना बनाने को कहा। साथ ही अगले पांच सालों के लिए एक रोड मैप तैयार करने के निर्देश दिए। प्रधानमंत्री ने कैबिनेट की बैठक में कहा कि यही सरकार फिर से सत्ता में आ रही है, इसलिए विकास के काम लगातार जारी रहने चाहिए। सरकार की प्राथमिकताओं और रणनीतियों पर केंद्रित ये दस्तावेज कैबिनेट सचिवालय को सौंपे जाने हैं। 19 अप्रैल को 102 सीटों पर पहले चरण का मतदान होगा, जिसके लिए अधिसूचना 20 मार्च को जारी की जाएगी। अधिसूचना जारी होने के साथ ही नामांकन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी।
Lok Sabha chunav के लिए उम्मीदवारों को लेकर दिल्ली में आज भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों ही राजनीतिक दलों की एक अहम बैठक है। सबसे खास बात यह है कि दोनों पार्टियां पश्चिम बंगाल के लिए अपने उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर सकती है।
मिशन 400 पार का लक्ष्य लेकर चल रही भारतीय जनता पार्टी पूरी रणनीति के साथ काम कर रही है। बीजेपी उम्मीदवारों का चयन भी ठोक बजाकर कर रही है। अब तक दो सूची में दो सौ बहत्तर उम्मीदवारों की घोषणा कर चुकी है। पश्चिम बंगाल की 22 बची सीटों पर उम्मीदवारों के लिए दिल्ली में बीजेपी नेता मंथन करेंगे। पश्चिम बंगाल बीजेपी कोर कमेटी के सदस्य आज दिल्ली में केंद्रीय नेतृत्व से मुलाकात करेंगे और बाकी बचे उम्मीदवारों के नाम पर मोहर लगाएंगे। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस भी पश्चिम बंगाल के उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर सकती है। हालांकि पश्चिम बंगाल कांग्रेस के लिए बड़ी चुनौती है। यहां ममता बनर्जी सभी 42 सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर चुकी हैं, तो वहीं लेफ्ट फ्रंट ने 16 उम्मीदवारों का ऐलान किया है। यानी ममता के बाद अब लेफ्ट भी इंडिया ब्लॉक के बिना चुनाव लड़ेगा। इतना ही नहीं, राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा जब बंगाल पहुंची तब भी ममता उसमें शामिल नहीं हुई थी।